नमस्कार, आप देख रहे हैं अखाड़ा, आपके साथ मैं हूँ लक्ष्मी उपाध्याय। क्या सियासत देश को सच में जातिवाद से मुक्त करना चाहती है? दुनिया में सिर्फ दो वर्ग हैं, अमीर या फिर गरीब। सवाल उठता है कि भारत में अमीर और गरीब के फासलों को जाति और धर्म के नाम पर किसने बांटा? इन दिनों देश में 2019 के आम चुनाव की आहट भी देखने को मिल रही है, तो राजनीति के केंद्र में अपना अपना हित साधा जा रहा है। जी हां, अब दलित हित की सियासत हो रही है और इसी सियासत के नाम पर लगातार हम देख रहे हैं कि भारत बंद के साथ हिंसा और आगजनी हो रही है, लगातार हाई वोल्टेज ड्रामा हो रहा है। बाबा साहेब के नाम में राम की राजनीतिक खोज है तो नीले से भगवा होते बाबा साहेब के बुतों की सियासी जरूरत है। इस सब के बीच दरकता हुआ सामाजिक ताना बाना है। कोई आरक्षण खत्म करने के लिए डर दिखाकर आग से खेल रहा है तो कोई आरक्षण को खत्म करने के लिए आग से खेल रहा है। नुकसान देश का हो रहा है। दलितों के भारत बंद के बाद सवर्णों का भारत बंद और मांग आरक्षण खत्म करने की। सवाल ये कि जो आरक्षण 10 साल के लिए था वो आज सड़सठ साल का हो गया। क्या वाकई आज इस पर पुनर्विचार की जरूरत है? ये जानने की कोशिश करेंगे, अखाड़ा इसी पर होगा, लेकिन उससे पहले ये रिपोर्ट आपको दिखाते हैं। पहले दलितों ने देश जलाया, अब सवर्णों का नंबर आया। दाव पर देश की साख। राजनीति भी अजब खेल है साहब। यहाँ देश के आर्थिक नुकसान से सियासी मुनाफा कमाया जाता है। फिलहाल देश की राजनीति दलित हित की बयार से वोट बैंक साधने की चल रही है। एससी एसटी एक्ट में बदलाव के खिलाफ करीब 30 से ज्यादा दलित संगठनों ने 2 अप्रैल को भारत बंद बुलाया, जिसमें जमकर हिंसा और आगजनी हुई। करोड़ों की संपत्ति जल गई और करीब 11 लोगों की मौत हो गई। उसी दिन सोशल मीडिया पर आरक्षण के खिलाफ 10 अप्रैल को बंद बुलाने की तस्वीर वायरल हुई। दावा किया गया कि ये बंद सवर्ण और ओबीसी वर्ग के लोगों के जरिए बुलाया जाएगा, लेकिन किसी संगठन की ओर से बंद बुलाने का ऐलान नहीं हुआ। सोशल मीडिया की खबरों पर प्रशासन अलर्ट हो गया। दलितों के भारत बंद की आग से जिस तरह देश जला, उसके बाद प्रशासन ने पहले ही पुख्ता इंतजाम कर रखे थे। लेकिन बावजूद इसके बिहार के ज्यादातर शहरों में बंद का असर देखने को मिला, जहां आरा में सैकड़ों युवाओं ने पटना पैसेंजर ट्रेन को रोक दिया। आक्रोशित युवाओं ने रेल पटरी पर उतरकर आरक्षण के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। पत्थरबाजी के दौरान वहां सात लोग घायल हुए हैं। घायल में एसडीओ भी शामिल हैं। तो वहीं गया में भारत बंद के दौरान उपद्रवियों पर पुलिस ने लाठीचार्ज किया। कई उपद्रवियों को गिरफ्तार भी किया गया। आरा में धारा 144 लागू की गई। तो वहीं यूपी सहित दूसरे राज्यों में भी कुछ इलाकों में इस बंद का असर साफ दिखाई दिया।
पहले भी कुछ दिनों बंद हुआ था। आरक्षण एक नासूर है। हम ये चाहते हैं कि आरक्षण आर्थिक आधार पर हो, क्योंकि सभी जातियों में गरीब लोग हैं। हिंदुओं में भी, मुसलमानों में भी, सारी जातियों में, दलितों में भी कोई ऐसी जात नहीं है जिसमें गरीब व्यक्ति है। तो गरीब को उसका लाभ मिले, ये हम चाहते हैं। सरकार से हमारी मांग है कि आर्थिक आधार पर इसको लागू किया जाए और जिस तरह की राजनीति आरक्षण को लेकर की जा रही है, उसकी भी हम निंदा करते हैं।
लेकिन जिस तरह सोशल मीडिया पर चले सिर्फ़ एक पोस्ट से भारत बंद की बुनियाद रखी, उससे एक बात तो साफ़ है कि कहीं ना कहीं जाति आधारित आरक्षण के खिलाफ देश में गुस्सा है। संविधान निर्माता डॉक्टर भीमराव रामजी अंबेडकर ने खुद कहा था कि आरक्षण का इस्तेमाल बैसाखी की तरह नहीं, बल्कि सहारे के तौर पर हो। इसके लिए उन्होंने राजनीति आरक्षण के लिए 10 साल का वक्त निर्धारित किया। आज संविधान को लागू हुए सड़सठ साल हो चुके हैं और दलितों का आरक्षण भी 10 साल से बढ़कर सड़सठ साल पूरे कर चुका है। शिक्षा के क्षेत्र और सरकारी नौकरी में आरक्षण की समय सीमा निर्धारित नहीं है। सवाल उठ रहे हैं कि क्या आरक्षण जाति आधारित हो या आर्थिक आधार पर? जाति आधारित आरक्षण का लाभ पूरी जाति को मिला या उस जाति के कुछ लोगों को ही? आरक्षण से क्या समग्र दलित समाज स्वावलंबी बन पाया? सवाल यह कि क्या सहारे की जगह अब आरक्षण का इस्तेमाल बैशाखी के तौर पर होने लगा है? सुप्रीम कोर्ट ने निर्देश दिया था कि बराबर इस बात पर नज़र रखी जाए कि आरक्षण का वास्तविक लाभ किसे मिल रहा है। समाज में बढ़ रही नाराज़गी के बाद क्या अब आरक्षण पर पुनर्विचार की ज़रूरत है? ये सवाल तो है ही। उसके साथ आरक्षण हटाने और आरक्षण बनाए रखने की राजनीति भी है। सवाल भारत बंद से होने वाले नुकसान का भी है और सवाल सोशल मीडिया की ताकत का भी है, जहाँ कोई भी अदृश्य ताकत भारत बंद या फिर दूसरे आंदोलन खड़े कर सकती है। इसका इस्तेमाल देश विरोधी शक्तियाँ भी कर सकती हैं। फ़िलहाल देश आरक्षण और दलित हित के मुद्दे पर उलझा हुआ है। अखाड़ा के लिए लक्ष्मी उपाध्याय की रिपोर्ट। अखाड़ा में तमाम खास मेहमान हमारे साथ हैं, सबका परिचय आपसे कराएँगे। राकेश राय जी बीजेपी प्रवक्ता हैं, हमारे साथ जुड़े हैं। ओमकार नाथ सिंह जी कांग्रेस प्रवक्ता हैं, अब्दुल हफीज जी समाजवादी पार्टी से, अमरनाथ मिश्रा जी अध्यक्ष हैं अयोध्या सद्भावना समन्वय महासमिति के, और मानस श्रीवास्तव जी एसोसिएट एडिटर हैं। आप सभी का बहुत स्वागत सर और बहुत शुक्रिया कि आपने समय दिया। राजेश राय जी, मेरा पहला सवाल सर आपसे होगा। दो अप्रैल को दलित संगठन ने भारत बंद किया और उसके जवाब में 10 अप्रैल की घोषणा कर दी गई कि भारत बंद होगा। कौन करेगा, किसका नेतृत्व होगा, तय नहीं हुआ। सिर्फ़ सोशल मीडिया पर कुछ पोस्ट वायरल हुए और उसका असर आज देखने को मिला। क्या सरकार के लिए चिंता का विषय नहीं है?
बिल्कुल चिंता का विषय है ये। चाहे चाहे जो जो एक आरक्षण के पक्ष में एक जो बंद का आयोजन किया गया, चाहे आरक्षण के विरोध में किया गया, इन सब सारी चीज़ों की कोई आवश्यकता नहीं है।
हम्म।
आरक्षण के पक्ष में किया गया। सुप्रीम कोर्ट ने एक निर्णय लिया और उस निर्णय में उन्होंने केवल इतनी सी बात कही जिसके बारे में हम आप जब भी कहीं बात करते हैं तो हमेशा ये बात करते हैं कि भाई पहले कम से कम एक जाँच कर लो, अगर स्थिति सही पाई जाती है तो पूरी की पूरी कार्रवाई होनी चाहिए, कार्रवाई में कोई कमी नहीं होनी चाहिए, लेकिन उसके पहले कम से कम एक छानबीन जरूर कर ली जाए, क्योंकि हर मुकदमे में प्रायः कई बार ये बातें आती हैं कि मुकदमे कई बार गलत साबित होते हैं, कई बार
क्या जब दो तारीख को इस बात का सोशल मीडिया पर ऐलान हुआ तो क्या सरकार की ओर से ये कोशिश की गई कि जो भी इस तरीके की षड्यंत्र कर रहे हैं उसको रोकने के लिए कोई प्रयास किए जाएँ?
बिल्कुल प्रयास किया गया शासन के द्वारा लोगों को, अधिकारियों को, चाहे वो डीजी साहब हों चाहे माननीय मुख्यमंत्री जी हों, सब लोगों को ये निर्देश दिए गए थे कि इस प्रकरण को बहुत ही, जिसे कहते हैं ना, एक सूझबूझ के साथ में, क्योंकि एक तरफ लोगों को आक्रोश है, उनके मन में ये बात ये बात है किसी तरीके से जो हमारे हक हैं, जो दलित लोग हैं उनको लगता है कि अगर किसी तरीके की कोई ढिलाई बरती जाएगी तो जो हमारा हक है उसमें कमी आएगी, तो एक तरफ उनमें आक्रोश है, दूसरी तरफ यह है कि कई बार आक्रोश जो है वो जायज़ नहीं भी है, तो ऐसी स्थिति में उस जो क्राउड है या जो इस तरह के जो लोग हैं, पहले तो एक बार लोग किसी बात को लेकर चलते हैं और प्रायः ऐसे मामलों में जो ये भीड़ होती है वो वो बिल्कुल हो जाती है नेतृत्व विहीन, और जब वो नेतृत्व विहीन हो जाती है तो उसके बाद फिर वो क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं इसका कोई ठिकाना नहीं रहता।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन फिर भी उसमें ज़्यादातर लोग वो रहते हैं जो इस तरह के नहीं है, जो दंगाई हो, बदमाश हो, कोई गुंडे हो, कोई क्रिमिनल हो, हैं सामान्य लोग हैं लेकिन जा रहे हैं उसमें, और ऐसी स्थिति में उनके खिलाफ बहुत सख्त कार्रवाई करके इस तरह की कार्रवाई करना जिससे कि उनका कोई नुकसान हो, शारीरिक नुकसान हो।
आज भी सर बिहार के हालात नियंत्रण से बाहर हो रहे हैं। आप कह रहे हैं कि तैयारी की गई थी दो तारीख को देखते हुए।
नहीं, आप बिहार की बात कर रही हैं, मैं Uttar Pradesh की बात कर रहा था।
मैं सर पूरे देश की बात कर रही हूँ, क्योंकि केंद्र में आपकी सरकार है और कई राज्यों में भी है।
पूरे देश में बिल्कुल बिल्कुल जब इस तरह की बात है, नहीं, आप जैसे आपने बिहार की बात की, बिहार में हुआ, मैं समझता हूं कि आज के यहाँ जो यहाँ का जो बंद था, जो जो किसी किसी संगठन ने नहीं ऑर्गेनाइज किया था, जो केवल सोशल मीडिया पे जो चला उसके आधार पर छुटपुट छुटपुट लोग चले कर आ गए, उसमें भी हमारी तरफ से, यहाँ शासन की तरफ से, डीजी साहब की तरफ से सभी जिलाधिकारियों को, सभी जो है पुलिस अधीक्षकों को इस बात के लिए निर्देश दिए गए थे कि वो लोग प्रॉपर समुचित व्यवस्था रखें और इस बात पे जो है जो हमारी जो इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट है उससे भी कि कहीं होता है तो उसको सख्ती से डील करे।
हम्म। हम्म।
सख्ती से का मतलब ये नहीं होता है कि लोगों की जनधन की हानि हो, सख्ती से
लेकिन सर वो सख्ती नजर नहीं आई। ठीक है मानस श्रीवास्तव जी, मैं आपके पास आना चाह रही हूँ सर। एक सोशल मीडिया पर एक पोस्ट होता है कि दो तारीख को एस सी एस टी के विरोध में जिस तरीके से हुआ कि संशोधन हुआ उसका विरोध किया गया, हिंसा हुई। उसी दिन एक पोस्ट आता है कि आरक्षण के विरोध में प्रदर्शन होगा, भारत बंद होगा दस तारीख को। सोशल मीडिया पर से ये इस तरीके की तस्वीरें देखने को मिली और वो एकदम से तस्वीरें हकीकत में बदली सर। आज क्या लगता है पहली दफा हम ऐसा देख रहे हैं कि सोशल मीडिया पर कोई चीज वायरल हुई और वो हकीकत में तब्दीली हुई, क्या चिंता का विषय नहीं है ये?
देखिए, निश्चित तौर पर एक्शन का रिएक्शन होता है।
हम्म।
पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि अगर आरक्षण धर्म के आधार पर दिया जाएगा तो भाई भाइयों के बीच में दरार पैदा होगी और वो दरार साफ नज़र आ रही है पिछले साठ सत्तर सालों से।
हम्म। हम्म।
जाति के आधार पर आरक्षण दिया जाना चाहिए या नहीं दिया जाना चाहिए, ये डिबेट का एक अलग विषय है। लेकिन हम लगातार देख रहे हैं कि जिस तरीके से पिछले कुछ दिनों से देश में एक जाति उन्माद की स्थिति पैदा हो रही है। मजहबी उन्माद मैं नहीं कह रहा हूँ, मैं जाति उन्माद इसलिए कह रहा हूँ कि ये जिस बहुसंख्यक आबादी की राजनीति भारतीय जनता पार्टी करती है, कहती है अस्सी बनाम बीस की लड़ाई है ये, तो उसी अस्सी फीसदी में लगातार देख रहे हैं कि हिंसक घटनाएँ हो रही हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमने Uttar Pradesh में भी देखा और देश के तमाम हिस्सों में भी देखा, महाराष्ट्र में भी देखा कितना बड़ा आंदोलन वहाँ पर हुआ।
हम्म।
रोहित वेमुला से शुरू हुआ ये कांड और अभी भारत बंद जो अभी आयोजित हुआ था वहाँ तक हम लगातार देख रहे हैं कि समाज में लग रहा है जैसे कोई लकीर लगातार खींची जा रही है, वर्टिकल डिवीज़न की कोशिश की जा रही है।
हम्म। हम्म।
हो सकता है कि ये तमाम सियासी दल अपने अपने सियासी फ़ायदे के लिए कर रहे हों, लेकिन मुझे लगता है कि आने वाले वक्त में अगर इसका कोई समाधान नहीं निकाला गया तो इसके गंभीर परिणाम, घातक परिणाम देखने को मिलेंगे और देश के हालात जो है वो इससे ख़राब होंगे। जिस तरीके से भारत बंद में दलित संगठनों ने अपनी शक्ति दिखाई, सिर्फ सोशल मीडिया पे कैंपेन चलने से ही आप देख रहे हैं कि देश के कई हिस्से जो है इस वक्त वहाँ पर कई जगहों पर तोड़फोड़ हुई, मारपीट हुई, ट्रेनें रोकी गई, यानी लोगों लोगों ने उसका रिएक्शन दिया।
हम्म। हम्म।
जो सवर्ण जातियाँ हैं उन्होंने उसका रिएक्शन दिया।
हम्म।
ये मुझे लगता है कि गंभीर स्थिति है और एक बार विचार किया जाना चाहिए कि आखिर आरक्षण किस आधार पर दिया जाए।
हम्म।
ये कतई ना समझा जाए कि मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मैं किसी अगड़ी जाति से आता हूँ, बल्कि मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मुझे लगता है कि शायद सत्तर साल के बाद इस बात की समीक्षा की ज़रूरत है कि जो आरक्षण है वो जाति के आधार पर होना चाहिए या आर्थिक आधार पर होना चाहिए।
अमरनाथ जी, क्या लगता है आपको, क्या वाकई आरक्षण ने दलित और सवर्णों के बीच में मतभेद पैदा किया है?
देखिए, <clears throat> बाबा साहब भीमराव अंबेडकर अपनी प्रतिभा और योग्यता के आधार पर जाने और पूजे जाते हैं।
हम्म।
हमारे भारत के राष्ट्रपति इस समय रामनाथ कोविंद जी हैं, अपनी प्रतिभा और योग्यता के आधार पर राष्ट्रपति, आरक्षण के आधार पर राष्ट्रपति नहीं है। मीरा कुमार लोकसभा की अध्यक्ष रहीं, आईएफएस थी, अपनी प्रतिभा और योग्यता के आधार पर लोकसभा की अध्यक्ष तक हो रही। आरक्षण देश के विकास में सबसे बड़ी बाधा है आज की तारीख में। हमारे प्रधानमंत्री का जो एक स्टार्टअप इंडिया या मेक इन इंडिया, जितने भी कार्यक्रम भारत सरकार या राज्य सरकारों के चल रहे हैं, आरक्षण सबसे बड़ी बाधा है और आरक्षण को तो बिल्कुल ख़त्म किया जाना चाहिए। आरक्षण की कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, आर्थिक आधार पे आप आरक्षण की बात कर सकते हैं कि गरीब, हर जाति हर धर्म में गरीब लोग हैं, मगर आरक्षण के नाम पे अगर अभी आप देखिए सोशल मीडिया पे हमारे देवी देवताओं की मूर्ति तोड़ रहे हैं आरक्षण चाहने वाले, अपमानित कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारे फ़ोन पे कई पड़े हुए हैं यूट्यूब के वीडियो, भगवान राम कृष्ण विश्वनाथ की मूर्तियां दलित लोग तोड़ रहे हैं आरक्षण मांगने वाले, ये अपमान कर रहे हैं।
ओमकार जी, क्या लगता है आपका, अगर मैं प्रतिक्रिया कांग्रेस की समझना चाहूं तो आपको लगता है क्या वाकई आरक्षण पर पुनर्विचार की जरूरत है?
देखिए, आरक्षण पर पुनर्विचार की तब तक ज़रूरत नहीं है जब तक इस देश के समस्त लोग आरक्षण के परिधि में आने वाले लोगों को सामाजिक दृष्टिकोण से अपने बराबर समझने न लगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप देखिए कि आज सत्तर साल के लगभग हो रहा है देश को आज़ाद हुए, और आज भी आपको ऐसी तमाम घटनाएं मिल जाएंगी कि घोड़ी पर दलित आदमी जो है वो सवार होके सवर्ण के इलाके से नहीं निकल सकता है।
हम्म। हम्म।
कोई घोड़ी पर चल रहा है तो वो क्या कहते हैं उसको मार दिया जाता है। शादी बारात लेके सवर्ण के इलाके से नहीं जा सकता है। और इस तरह से जो जघन्य हत्याएं हो रही हैं, नहीं इक्का दुक्का ही है, लेकिन ये इक्का दुक्का समाज को घेरने वाली होती है और जगाने वाली होती है।
ऐसी घटना इक्का दुक्का है ओमकार जी। ये लॉ एंड ऑर्डर का सवाल है, ना कि ये ये लॉ एंड ऑर्डर का भी सवाल है ये।
देखिए, और दूसरी चीज सामाजिक दृष्टिकोण देखिए, सामाजिक ये तो मैंने एक चीज़ बताई आपको जिसका आखिरी चीज़ है, लेकिन आप सामाजिक दृष्टिकोण से देख लीजिए।
ओमकार जी, मैंने कहा कि आर्थिक रूप पर होना चाहिए या फिर जाति रूप पर होना चाहिए? हम्म। हम्म। हम्म।
अभी किसी ब्राह्मण या किसी ठाकुर के व्यक्ति का नाम लीजिए, बड़े नेता का, और उसी के साथ में आप मायावती जी का नाम लीजिए।
हम्म। हम्म।
आप गांव के आदमी से बात कीजिएगा, उस ब्राह्मण का नाम तो पंडित जी से लेगा और मायावती जी को आप शब्दों में कहेगा।
तो सर आरक्षण से थोड़ी पंडित जी लग रहा है, आरक्षण से पंडित थोड़ी लगेगा।
सुन, ये सामाजिक दृष्टिकोण है ना, इसलिए बता रहा हूँ। सुन लीजिए मेरी बात, पूरी
हम्म।
बहन बहन जी कहते हैं लोग।
बात सुन लीजिए।
ये ये बात
नहीं, ये
मैं
मैं
मायावती जी का अपना
राय साहब, मैं किसी
मैं नहीं नहीं
रूप स्वरूप उनका
बोल नहीं रहा था, मैं
नहीं
खुद बनाया हुआ है कि लोग
बोल नहीं रहा था,
मैं इस बात से मैं सहमत
उनको अपमानित कर रहे हैं।
देखिए मैं बोल नहीं रहा था, आप जब लोग बोल रहे थे सुन लीजिए।
नहीं हूँ। मायावती जी नहीं नहीं मायावती जी के प्रति लोगों में जो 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 सम्मान है वो हर जात बिरादरी हर से अलग हट
अरे सरकार, सरकार
ओमकार जी, उनके
करके है।
आप इस बात को
ये
नाम के आगे बहन जी
छोड़ दीजिए,
बात कहना कि हर आदमी उनको अपमान
लगाया जाता है।
इस इस बात को छोड़ दीजिए, जो आप कह रहे हैं, जो हकीकत है उससे मत दूर हटिए।
हम्म।
हम आप सब जानते हैं क्या सम्मान है और क्या नहीं है।
जी जी।
मेरे कहने का मतलब ये है,
आपको लगता है कि आज आरक्षण की जरूरत है,
बताइए।
मैं क्यों लक्ष्मी जी, मैं क्यों कह रहा हूँ, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जब हम इस तरह से सोचना छोड़ देंगे तभी इस जाति के आरक्षण को समाप्त किया जा सकता है।
आर्थिक रूप पर नहीं होना चाहिए? हम्म। हम्म।
वरना वो लड़का अगर जीत, सुनिए, वो लड़का कंपटीशन में आया, आप उसको इंटरव्यू में कैंसिल कर देंगे, इसको नहीं लेते, क्या कर लेंगे आप?
सत्तर साल में सर, ओमकार जी छोटा सवाल ले लीजिए मेरा, ठीक है, ठीक है, आप एक बात बताइए, सत्तर साल में सर आपने राज किया साठ साल तक, क्या लगता है कि आपने दलितों की इस स्थिति पर नजर डाली?
हमने डाली, हमने डाली, इसीलिए हमने दलितों का आरक्षण दिया, हमने दलितों को आरक्षण,
क्या बदला सत्तर साल में? जो आरक्षण दस साल के लिए था राजनीतिक आधार पर, और इसलिए था कि ये बैसाखी ना बने, इसको सिर्फ
हाँ, इसलिए इस बता, बता रहे हैं, बता रहे हैं।
देखिए देखिए, एक तो
सहारा माना जाए।
आप जब संविधान का निर्माण हुआ,
इसमें दो चीजें हैं, सुन लीजिए ओमकार जी
हम्म।
मानस जी एक मिनट, बहुत अच्छा सवाल पूछा इन्होंने।
जी।
जब संविधान का निर्माण हुआ तो आरक्षण के लिए सब लोग तैयार थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
बाबा साहब ने कहा था ये दस वर्ष के लिए रखा जाए, उसके बाद इनको अपने सहारे करने दिया जाए।
सर वो राजनीतिक आरक्षण था
हम्म।
सुन, राजनीतिक आरक्षण नहीं था वो, वो
सर, सरकारी नौकरियों में नहीं सर।
राजनीतिक आरक्षण था सर, संविधान में राजनीतिक आरक्षण था दस
नहीं, राजनीतिक आरक्षण ना ना ना, गलत
कि,
साल के लिए।
ना, बिल्कुल नहीं मान सकते इसको,
कि, कि, कितनी कितनी सीटों पे लड़ेंगे, कितनी
हम्म।
राजनीतिक आरक्षण नहीं था ये, बिल्कुल राजनीतिक आरक्षण नहीं था।
कितनी कितनी सीटों पे चुनाव लड़ा जा, लड़ा जाएगा,
आज नहीं नहीं, आप एक बार, आपको मालूम है क्यों क्यों आरक्षित की गई थी?
कि कितनी सीटें आरक्षित की जाएंगी? जी।
बाबा साहब ने 1900 की राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में दलितों के लिए अलग से सीटें मांगी थी, अलग से वोट, वोटर्स लिस्ट मांगी थी, उस पर गांधी जी ने आंदोलन किया था, तब समझौता हुआ था।
जी बिल्कुल ठीक है।
ठीक है।
वो क्या कहते हैं जेल के अंदर, यरवदा जेल में समझौता हुआ था, मदन मोहन मालवीय और बाबा साहब अंबेडकर ने साइन किए थे।
अब्दुल हफीज गांधी जी, ठीक है सर, आ रही हूँ। अब्दुल हफीज गांधी जी, आपको क्या लगता है जो हम आज का समाज देख रहे हैं, एक मिनट सर, S C S T act से ये चीजें शुरू हुई और अब बात आरक्षण तक आ गई कि आरक्षण या तो खत्म हो या फिर आर्थिक आधार पर हो।
इसलिए ये किया गया था कि कहीं फिर नहीं इसके लिए मांग उठे।
आपको लगता है कि जो समाज हम देख रहे हैं, जिस आरक्षण से सत्तर साल में कुछ नहीं बदला, जैसा कि ओमकार जी ने कहा, क्या लगता है कि आगे भी और इंतजार करना चाहिए इसका, या फिर वाकई परिवर्तन की जरूरत है, पुनर्विचार की जरूरत है?
देखिए, मेरा ये मानना है कि आज आरक्षण पे बहुत बहस होती है, लेकिन जो अघोषित आरक्षण इस समाज के अंदर सदियों से चला आ रहा था उसको कोई चैलेंज नहीं करता है।
हम्म
आज आप देखिए कि उच्च पदों पर कौन बैठा हुआ है, और जब ये बात आती है कि ये जो फ़ायदे हैं, जो रिसोर्सेज हैं समाज के, ये इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होने चाहिए, चाहे वो शिक्षा हो, नौकरी हो या राज्य के और भी संसाधन हैं, उस पर भी लोगों का अधिकार है।
हम्म
लेकिन ऐसा नहीं था। अघोषित आरक्षण की वजह से कुछ चुनिंदा लोग फ़ायदा उठा रहे थे। आरक्षण क्यों आया? क्योंकि ये जो फ़ायदे हैं ये परकुलेट डाउन होने चाहिए, नीचे तक पहुंचने चाहिए।
फिलहाल यहाँ ब्रेक का वक्त हो चुका है, फौरन लौटेंगे। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं जो कि आरक्षण के विरोध में लगातार पूरे भारत को बंद रखा गया, उसकी आग देखने को मिली। क्या वाकई पुनर्विचार की आवश्यकता है? क्या आरक्षण जाति के आधार पर होना चाहिए या आर्थिक के आधार पर होना चाहिए? तमाम खास मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं। राजेश राय जी, मैं आपसे समझना चाह रही हूँ, क्या आपको नहीं लगता कि अब वक्त आ गया है कि इस पर एक बार विचार करना चाहिए आरक्षण को लेकर, या फिर वोट बैंक की खातिर आप जो चल रहा है उसे ऐसे ही चलने देंगे?
ठीक है, अभी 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 आ, हमारे एक माननीय पैनल मेंबर ने बात की थी कि यहाँ पर एक अघोषित आरक्षण चल रहा है।
हम्म हम्म
अगर आप उस अघोषित आरक्षण को थोड़ा और आगे लेकर के जाएं तो अगर सत्तर सालों में आप देखें तो जो जिन लोगों को आरक्षण का लाभ मिला एक बार और जो समाज में एक अच्छी स्थिति पा गए, घूम फिर करके अब आरक्षण उन्हीं को मिल रहा है, उन्हीं के परिवारों में मिल रहा है जो जो इंटेंडेड थे, जहां पर लोगों को, जो गरीब लोग थे, जो वाकई दलित थे, जिनके बिल्कुल असमर्थ थे, उन लोगों
हम्म हम्म हम्म
सर यही तो सवाल है सर, यही तो बात है कि
को जो
तो क्या आप इस पक्ष में हैं?
समीक्षा, यही तो ए, ये, ये, एक मिनट, यही तो सवाल था कि समीक्षा,
नहीं मानस जी,
नहीं नहीं मैं मैं मैं
समीक्षा नहीं नहीं एक मिनट
मैं
इसमें मैं इसमें दूसरी बात
नहीं, देखिए
मैं दो चीज़ें
कह रहा हूँ सर।
देखिए जो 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 लोग इन पचास साठ सालों में करोड़पति हो गए, कहीं से शुरू किया था और वो अफसर, उनके बेटे अफसर, उसके बाद समाज में उनका एक सम्मान हो गया।
क्यों उनको आरक्षण का लाभ दिया जाना जाना चाहिए और क्यों उसकी समीक्षा आप क्यों नहीं कर रहे उसकी समीक्षा?
नहीं, इसीलिए इसी इसीलिए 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 नहीं नहीं इसीलिए बात अब इस बात की भी हो रही है कि जो जो आरक्षित समाज है उसमें अभी भी जो बहुत ही गरीब लोग हैं उनको इस तरीके से उनको आरक्षण मिले
सरकार आपकी है।
सर
हिम्मत दिखाइए साहब, बाहर
कि उनका
वही तो कहा, हिम्मत
क्या
करिए उनको।
दिखाइए ना।
आपकी पार्टी पक्षधर है? क्योंकि आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष बोलते हैं कि आरक्षण को कोई ताकत खत्म नहीं कर सकती।
आरक्षण को कहीं कोई नहीं नहीं।
आपका आप स्पष्ट मत दीजिए, क्या आप आरक्षण के रिव्यू के पक्ष में हैं?
देखिए आरक्षण के रिव्यू के मैं बिल्कुल पक्ष में नहीं हूँ। आरक्षण जो है जो दलित हैं जो लेकिन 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 उस आरक्षण के अंदर अगर ऐसे लोगों को भी आरक्षण मिलने की गुंजाइश
बस बात साफ हो गई।
तो सर हमने कहा ना कि गरीबी के आधार पर, अमीर के आधार पर दीजिए, आप आर्थिक आधार पर दीजिए।
मिलती है।
सर आपको आपको
देखिए देखिए लक्ष्मी जी,
आर्थिक आधार पर
ये पता है सर आपको आपको ये पता है कि सर 2006 में ऐसे
लक्ष्मी जी
लक्ष्मी जी एक चीज़
हालात हो गए थे कि शिक्षा के क्षेत्र में आरक्षण पंचानवे फ़ीसदी तक चला गया था। क्या करेगा अब जो जो बाकी क्या जो लोग हैं वो देश के देश के नागरिक नहीं है।
नहीं माना जी हम समझ नहीं पा रहे कहाँ चला गया, तो कुछ उदाहरण देकर बताइए।
ऐसा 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 नहीं नहीं ऐसा लोगों ऐसा लोगों ने
ऐसा नहीं, नहीं मैं मैं मैं
नहीं
राजनीतिक राजनीतिक तौर पर लोगों ने किया इस चीज़ को।
आपको बता रहा हूँ जो जो जी
राजनीतिक तौर पर लोगों ने उस आरक्षण को पंचानवे परसेंट तक लेके गए जो कि जायज़ नहीं था। उसको कोर्ट्स ने उसको डिनाई किया।
जी बिल्कुल मैं मैं
कोर्ट्स ने कहा कि जहाँ फिफ्टी परसेंट तक जहाँ सीमा है वहाँ पर किया जाए।
देखिए कोर्ट ने कैपिंग लगाई हुई है, फिफ्टी परसेंट की कैपिंग है।
सर बैकलॉग
लेकिन
अगर तमिलनाडु को छोड़ दें, तमिलनाडु को अगर आप छोड़ दें,
बैकलॉग बैकलॉग पूरा करने के नाम पर बैकलॉग पूरा
लेकिन वो लोगों ने किया।
उसकी सुप्रीम कोर्ट ने व्यवस्था दी है,
करने के नाम पर
वो
उसकी सुप्रीम
बैकलॉग पूरा करने के नाम पर किस तरीके से
राजनीतिक तौर पर लोगों ने किया उसका फ़ायदा उठाने की कोशिश की राजनीतिक
हफीज गांधी जी,
आरक्षण के बाद भी
तौर पर।
क्या आप समर्थन, क्या आप समर्थन करेंगे?
आरक्षण दिया जाता रहा आपको लगता नहीं कि इस वक्त पुनर्विचार की ज़रूरत है?
देखिए हम आरक्षण के हम आरक्षण के पक्षधर हैं और आरक्षण के पक्षधर हम तब तक रहेंगे जब तक समाज की जो सोच है वो बराबरी की नहीं हो
हम भी पक्षधर हैं बिल्कुल चाहते हैं बिल्कुल है।
अमरनाथ जी क्या आपको लगता है कि सियासी दल हमारे देश में इतने मजबूर हो गए हैं कि वो इस समाज में जिस तरीके की खाई चौड़ी हो रही है आप आपको लगता है कि, उस, कि उसको उसको पाटने को तैयार नहीं कोई
जाती है। मैं देखिए नहीं, ये खाई की बात, ये खाई को पाटने की बात है। नहीं नहीं देखिए ये तो ये तो ये तो
अब्दुल जी,
कोई जोखिम नहीं लेगा?
राजनीतिक दल की
बस एक बात बताइए।
एक सेकंड सर, अमरनाथ जी का जवाब आने दीजिए।
मजबूरी है कि उन लोगों का साथ दे रहे हैं जो जो अभी तक खाई पटी हुई
अब्दुल जी रुक जाइए जरा।
एक मिनट मैं जरा
ये खाई
बड़ी हुई।
जरा जरा नहीं नहीं जरा, जरा सा मैं जरा सा मैं एक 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 सवाल अमरनाथ जी से मैंने पूछा था
पाटने का, ये खाई पाटने का काम नहीं है सर, सड़कों पर देखिए क्या हो रहा है। अमरनाथ जी जवाब दीजिए।
देखिए, ऐसा है कि जितने भी राजनीतिक दल हैं, जहाँ जहाँ जिन राजनीतिक दल की सरकार है, वो पहले बतावें तो कि नौकरियाँ कहाँ हैं।
उसका जवाब दे दिया।
आरक्षण को तो बेवकूफ़ बनाया जा रहा है कि आरक्षण दे रहे हैं, नौकरियाँ तो है नहीं। एक बात। दूसरी चीज़ ये है कि आप जो शोषित, पीड़ित किसी भी तरीके से वंचित रह गए हैं, आप उनको बहुत सी योजनाएँ बना के और आप लाभ दे सकते हैं। जैसे ओंकार सिंह जी कह रहे थे कि दलितों की शादी की घोड़ी नहीं निकलती है गाँव में, ये बिल्कुल गलत बात कह रहे हैं। हमारे सनातन संस्कृति में नाऊ ठाकुर जब तक नहीं होता है तब तक ठाकुर ब्राह्मणों का शादी ब्याह नहीं होता है।
देखिए आदर्श स्त्री की बात कर रहे हैं आप, आज कासगंज में जाके देख लीजिए, हाई कोर्ट के क्यों छोड़ दें, आज नहीं राजनीतिक कारण नहीं है, आपके
कुमार नहीं नहीं, अरे सुन, आकाशगंज छोड़िए आप, वो सब राजनीतिक कारण है। नहीं नहीं, आप आप
अमरनाथ जी
डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट आठ कंडीशन लगाते हैं।
आप आप लोग इस बात पे क्यों नहीं बोल रहे हैं कि
मुझे बता दीजिए, एक
अमरनाथ जी क्षमा कीजिए।
आरक्षण मांगने वाले, ना ना,
साधारण वर्ग की शादी में कभी आठ कंडीशन लगाई जाती हैं कि शादी यहां से निकलेगी,
अमरनाथ जी
आप आप लोग
ऐसा होगा वैसा।
एक मिनट।
देखिए आज भी गैर बराबरी की सोच है समाज के अंदर।
आप लोग इस बात पे क्यों नहीं बोल रहे हैं कि आरक्षण मांगने वाले हमारी देवी देवताओं का अपमान कर रहे हैं,
आज आप देखिए क्या आज आप दल,
अच्छा अच्छा अच्छा
मूर्तियां तोड़ रहे हैं, थूक रहे हैं,
आप कह रहे हैं कि दलित
चलिए
उस पर क्यों नहीं बोल रहे हैं आप?
राष्ट्रपति बन सकता है तो वो तो संविधान की व्यवस्था है, लेकिन समाज की व्यवस्था यह है कि दलित बारात नहीं निकाल सकता।
सुनिए सुनिए एक मिनट ओम ओमकार नाथ जी से ओमकार ओमकार नाथ जी सिर्फ़ मुझे इतना बता दीजिए ओमकार नाथ जी सिर्फ़ इतना बता दीजिए कि महात्मा गांधी ने 1932 में हरिजन में ये क्यों लिखा था कि जो आरक्षण है वो धर्म के आधार पर ना हो बल्कि सामाजिक पिछड़ेपन के आधार पर हो?
अमरनाथ जी
क्यों कहा उन्होंने?
सामाजिक पिछड़ेपन का मतलब उनका था कि जो जातियाँ सदियों से दबी कुचली हैं उसका है। समाज में अगर कोई आर्थिक आधार पर गरीब है ठाकुर तो वो सामाजिक पिछड़ा नहीं है।
ओमकार जी, क्या आपको नहीं लगता कि इसमें जनरल जनरल लोग भी काफ़ी दलित हैं?
उसके, उसका जो जो ब्राह्मण गरीब है जिसके पास खाने का ठिकाना नहीं है वो समाज में पिछड़ा नहीं है। आज भी कोई आदमी जाता है तो पंडित जी पा लगे ही कहता है,
तो सत्तर
ओमकार जी
कभी ये नहीं जानता कि पंडित
अरे
सत्तर सत्तर
जी हमारा
पाए लगी सकी
साल में
पैर छुएँगे।
पंडित जी का पेट भर
एक
सत्तर साल
जाएगा।
मिनट,
में
ओ आर्थिक आर्थिक
वही पूछ रही हूँ।
कैसी बात कर रहे हैं
ओमकार जी, एक
आरक्षण
आप?
मिनट मेरी सुन लीजिए।
सुन लीजिए, आर्थिक आरक्षण आप रखना चाहते हैं रखिए, उससे कोई मनाही नहीं है, लेकिन जो जाति का आरक्षण है उसको खत्म करके आप बहुत बड़ी भूल करेंगे।
क्या आपको नहीं लगता कि सवर्ण लोगों में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके खाने के लिए घर में कुछ नहीं है? हम्म।
इसलिए कि समाज जब तक एक्सेप्ट नहीं करने लगेगा लगेगा अपनी बराबरी के से, तब तक आपको करने का मतलब कि उनको कुछ मिलना ही नहीं है।
ओमकार जी।
अरे जिन लोगों को आरक्षण मिल चुका है पहले वो तो उन लोगों को
आप ये जान लीजिए,
आर्थिक
स्वीकार करें जिनको आरक्षण चाहिए।
लक्ष्मी जी, ये मसला सुप्रीम कोर्ट के सामने बहुत बार गया है और सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि आर्थिक आधार पर आरक्षण नहीं हो सकता है।
आरक्षण का मतलब क्या हो गया? आरक्षण का मतलब ये नहीं हो गया कि आईएएस का लड़का आईएएस बन गया, आईएएस का लड़का डॉक्टर बन गया।
सुप्रीम कोर्ट ने व्यवस्था दी है।
कई आईएएस हैं जिनके लड़के कुछ नहीं बने हैं, कई ऐसे डॉक्टर हैं जिनके लड़के कुछ नहीं बने हैं, कई बाबू हैं जिनके लड़के कुछ नहीं बने हैं।
सुप्रीम कोर्ट ने कई केसेस में कहा है कि आर्थिक आधार पर आरक्षण नहीं हो सकता है और आरक्षण जो है वो गरीबी उन्मूलन का प्रोग्राम नहीं है, ये बराबरी से
आप किस तरह की बात कर रहे हैं?
लेकिन आप क्यों भूल गए?
जुड़ा हुआ है और ये अस्मिता से जुड़ा हुआ है।
सुप्रीम कोर्ट नहीं सुप्रीम कोर्ट नहीं कोटे में कोटे का विरोध भी किया है जो कोटे में कोटा दिया जा रहा है।
देखिए, उसको एक्सेप्ट भी किया है।
इसीलिए विरोध किया है ना, कोटे में कोटा नहीं हो सकता है, कोटे में कोटा नहीं हो सकता है।
बहुत सारे राज्यों में आप जाइए, आप बिहार में जाइए, आप आप आंध्र प्रदेश में जाइए, आप कर्नाटक तमिलनाडु में जाइए, वहां कोटा विद इन कोटा है, आप अलग अलग कैटेगरीज बनाई हुई हैं और सुप्रीम कोर्ट ने उसको एक्सेप्ट किया है।
हम्म।
सुप्रीम कोर्ट की देखिए मंशा क्या है, आप ये बात कर रहे हैं ओबीसी के रिजर्वेशन में सुप्रीम कोर्ट ने क्रीमी लेयर को एक्सेप्ट किया है, लेकिन अगर जो एससी एसटी रिजर्वेशन है, कई बार मसला गया कि परकुलेट डाउन नहीं हो रहा है, सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया कि समाज अभी इस तरह इस तरह
हम्म।
अरे मानस जी चेतक चेतक
के लिए तैयार नहीं है, तैयार
एक मिनट।
घोड़े के आगे तीन टांग
नहीं है।
आप छोड़
का
ओबीसी में तो क्रीमी
दीजिए
लंगड़ा घोड़ा दौड़ा रहे हैं आरक्षण के
लेयर सुप्रीम कोर्ट ने माना है,
अमरनाथ जी, आप एक बात सुन लीजिए,
नाम पे।
ओबीसी में क्रीमी लेयर माना है, लेकिन एससी एसटी रिजर्वेशन में सुप्रीम कोर्ट ने क्रीमी लेयर को मानने से मना कर दिया है।
चेतक और छोड़ छोड़ घोड़ा छोड़ दीजिए। आप बता दीजिए कितने आदमी हैं अभी समाज में जो अपने बर्तनों में दलित को भोजन कराते हैं। आपको 50 परसेंट क्या सत्तर परसेंट मिलेंगे जो अपने बर्तनों में भोजन नहीं कराते हैं।
क्या आरक्षण से सर भोजन हो रहा है? एक मिनट, ओमकार जी, एक बात मुझे आप बताइए,
ये सामाजिक मानता जब तक खत्म नहीं होगी तब तक कुछ नहीं होने वाला है।
नहीं, लेकिन नहीं, लेकिन इसको इस इसमें
एक बात आप मुझे बताइए,
राजेश जी हाँ
इसमें मैं इसमें
एक सेकंड सर, एक सवाल है राजेश जी, मेरा एक सवाल है आपसे।
राजेश जी कुछ
हम प्राइवेट सेक्टर में रहते हैं, चाहे दलित हो, चाहे सवर्ण हो, चाहे ओबीसी हो, हम सब साथ साथ बैठते हैं, साथ खाते हैं, साथ सेलिब्रेट करते हैं। आखिर सरकारी में ऐसा क्या होता है कि उसमें आरक्षण की आवश्यकता पड़ जाती है?
आपने अभी एक बात कही, मैं आपकी बात का जवाब दूँगा, पहले मैं आपकी बात का जवाब दूँगा जो आप कहते हैं कि लोग जो है उनके अपने थाली में खाना नहीं खिलाते हैं, अपनी जगह पर उनको सम्मान नहीं देते हैं।
हम्म।
मेरा आपसे ये कहना है कि जो आरक्षण पा करके, आरक्षण के माध्यम से थोड़ा सा सपोर्ट मिल जाता है, उस सपोर्ट से मिलकर के जो जो अधिकारी बनते हैं, जो आईएएस बनते हैं, आईपीएस बनते हैं, पीसीएस बनते हैं, सुन लीजिए, उनके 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 घर में लोग हर आदमी प्रेम से खाता है और उनके साथ सब आदमी बैठ करके सम्मान महसूस करता है उनके यहाँ।
हाँ वो क्यों नहीं खिला रहे हैं उनको?
आपने जब उनको सम्मान दिया, जब आप उनको नहीं, वही मैं कह रहा हूँ, तो समर्थ आपने बनाया नहीं, लेकिन
राय साहब, समरथ को नहीं दोष गोसाई, अंगराज कर्ण से सब डरते थे,
मुझे राय साहब
आप
सातकी से सब डरते थे।
आपकी बात समझ नहीं आ रहा, आप कॉन्ट्रडिक्टरी बोल रहे हैं।
आप क्या बात है,
नहीं,
एक तरफ आप आरक्षण का सपोर्ट कर रहे हैं
सातकी से सब डरते थे,
हाँ,
और
अंगराज कर्ण से
मैं
दूसरी तरफ आप आरक्षण का विरोध कर रहे हैं,
सब डरते थे, क्योंकि वो बहादुर थे, वो जानते थे
मैं उसी आरक्षण के देखिए सुनिए
तो आप अपनी पार्टी का स्टैंड बताइए ना,
कैसे हमें सम्मान करवाना है।
सुनिए, मैं
आप
नहीं कर रहे
आपके
अपनी पार्टी का
हैं वो।
मैं आपके आरक्षण के सपोर्ट की बात कर
स्टैंड बताइए।
वो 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 हकीकत बता रहे हैं।
रहा हूँ कि जब वो आरक्षण से आरक्षण के द्वारा जब उनको सम्मान मिलता जब उनको सामर्थ्य मिलती है तो जब सामर्थ्य मिलती है तो वो समाज में
सर, आप सब लोग अपनी अपनी सियासी अपनी सियासत
नहीं नहीं,
समाज में वो स्थापित
चमकाने के लिए
सियासी नहीं है।
होते हैं। इसमें आरक्षण
देश को बांट रहे हैं आप लोग।
नहीं नहीं नहीं, सामाजिक न्याय की लड़ाई
आरक्षण का कहीं विरोध नहीं
नहीं नहीं,
लड़नी होगी।
है इसमें।
सामाजिक
जो आप बात
ये जो
तौर पर बांट रहे
ये सामाजिक न्याय की
कहना ये जो
हैं आप।
लड़ाई है।
कहना है कि लोगों को नहीं मिलता है
जो
देखिए, आप इसको इतनी आसानी से नहीं नकार सकते हैं।
मेरा कहना है कि जब एक बार एक बार वो जब समाज
ये सामाजिक न्याय की लड़ाई है,
कोई अच्छा बताइए, कोई
जब वो आरक्षण
जिन वर्गों
अरे
अच्छा
को आज तक
भाई आप
अच्छा किसी किसी किसी
शिक्षित नहीं होने दिया गया।
इतने दिनों से आनंद ले रहे हैं थोड़ा उनको आराम करने दीजिए क्या परेशानी है?
अगड़ी जाति के गरीब का क्या कसूर है कि वो भूखों मर जाए? किसी अगड़ी जाति के, के
ओमकार जी कह रहे हो खाली उसके पैर छू
देखिए,
किसी किसी अगड़ी जाति के बच्चे का क्या कसूर है कि सब
लो, उसको भूख भूखा भूख खत्म हो जाएगी।
मैं आपको
कुछ सारी डिग्री होने के बाद भी वो जाकर के आवेदन करे कि साहब जो हम नाली साफ़ करेंगे?
कोई कसूर नहीं है, कोई कसूर नहीं है, राज्य की ज़िम्मेदारी है कि उसको सुविधाएँ दें।
ये ज़िम्मेदारी आपकी है, समाजवादी पार्टी जैसे दलों की ज़िम्मेदारी है ये, कांग्रेस जैसे दलों की ज़िम्मेदारी है ये
लेकिन जो समाज हमेशा पाँच हज़ार साल से बहिष्कृत था, वंचित था, उस वंचित समाज को भी हक देना समाज की ज़िम्मेदारी है
कि आज आज पीएचडी
अब्दुल
और राज्य की
आप
हफीज गांधी जी
पीएचडी
ज़िम्मेदारी है।
साउथ में कहते हैं कि उनको पचहत्तर परसेंट मिला हुआ है।
पीएचडी होल्डर जो पीएचडी होल्डर चपरासी भी
साउथ में
आप मानस जी,
अप्लाई
क्या दशा
आप क्या बात करते हैं?
कर रहा है, पीएचडी
घंटा लटका दिया जाता था
आप
होल्डर चपरासी भी अप्लाई
घंटा लटका के
मेरिट की बात करते हैं।
कर रहा है।
बाबा साहब भीमराव अंबेडकर इतनी डिग्रियाँ लेने के बाद यहाँ पर आए और उनको, उनके साथ क्या व्यवहार किया ऐसी समाज ने?
आए ताकि उसकी परछाई ना पड़ने पाए। ये कोई तरीका है?
उनकी फ़ाइल तक नहीं छूने के लिए तैयार होता था।
क्या बात करें?
तो जब तक आप अपनी मानसिकता नहीं बदलेंगे, तब तक समाज के
सुन लीजिए, बाबा, सुनिए, बाबा बाबा
ये आप गलत कह रहे
अंदर बराबरी
साहब के,
हैं, ये गलत
नहीं आ सकती है।
बाबा साहब की सेवा करने वाली और, और
कह रहे हैं आप।
बिल्कुल मैं सही बोल रहा हूँ।
बा, बाबा साहब की दूसरी पत्नी वो जात की ब्राह्मण थी, आपको पता है नहीं पता है?
जब बड़ौदा के अंदर बाबा साहब आए थे और उन्होंने नौकरी की स्टार्टिंग की तो मैं
आपको पता है कि नहीं पता है? गांधी जी बाबा साहब की दूसरी पत्नी ब्राह्मण जिन्होंने अंतिम समय तक उनकी सेवा की और
तो बाबा साहब का तो
अरे भाई
आखिर तक उन्होंने उन्होंने प्रशंसा
जातिवाद में कोई
ऐसे ही लोगों ने समाज
किया।
बाबा साहब तो जातिवाद के उन्मूलन उन्मूलन की बात करते
में उनको ऊपर उठाया है।
जातिवाद में
थे।
ऐसे ही लोगों
आप जैसे दल, सियासी दल,
उनके लिए कोई अगड़ा या पिछड़ा
ने समाज में ऊपर
आप जैसे दल उसको
नहीं था, लेकिन
उठाया है।
बांटते हैं।
उन्होंने कमजोरों की लड़ाई लड़ी है, वंचितों
आप आप इसकी बात कर
अमरनाथ जी एक मिनट
की लड़ाई लड़ी है।
रहे हैं, बाबा साहब की बात कर रहे हैं।
ओमकार जी ओमकार जी आप कुतर्क दे रहे हैं सर।
ऐसे बहुत से समाज में लोग हैं जिन्होंने बाबा साहब को क्या कहते हैं, दलितों को ऊपर उठाया है।
आप कह रहे हैं कि पैर छूने से पेट भर जाएगा कैसे संभव है ये?
जी।
अमरनाथ जी मेरा सवाल आपसे है आप ये बताइए क्या वाकई आपको ऐसा लगता है कि लगातार हम देखते हैं कि आरक्षण के नाम पर दो दलित राजनीति का दम भरने वाली पार्टियाँ क्या वाकई इस समाज से जातिवाद को खत्म कर पाएँगी?
मदन मदन मोहन मालवीय जी थे, जगजीवन राम जी के बर्तन साफ़ किया करते थे। अपने घर लाए थे पढ़ाने के लिए, उनका जो है क्या कहते हैं वो धोता नहीं था जो बर्तन साफ़ करने वाला था रसोईया, और
लेकिन लेकिन गांधी जी को
देखिए, जो दलित हैं
वो खुद जाके धोते थे।
गांधी जी को सामाजिक समस्या नज़र
वो करीब
हाँ।
नहीं आ रही है।
20-25 करोड़ हमारे मतदाता हैं भारत के।
हम्म।
सारे राजनीतिक दल दलितों को आरक्षण के नाम पे मूर्ख बना रहे हैं और दलित दलित खेल रहे हैं।
कोई मूर्ख नहीं बना रहा है।
जब इनको मौका मिलता है तो ये सपा, बसपा, कांग्रेस, ये सब ब्राह्मण ब्राह्मण खेलने लगते हैं।
अगर मूर्ख बना रहा होता तो आज दलित राष्ट्रपति ना होता, आज दलित मुख्यमंत्री ना होता। अब ये ये गलत बात है।
अब ये इनको समझ में आ रहा है कि हमको दलित दलित खेलना चाहिए, दलित दलित का वोट
दो दो दलित जो है चीफ सेक्रेटरी हुए हैं। आप क्या बात करते हैं?
ऐसा नहीं ऐसा नहीं है ये बात नहीं है।
मिलेगा।
ऐसा नहीं है।
नौकरियाँ हैं ही नहीं,
कोई
इन सारे मसलों
क्यों
मूर्ख नहीं बना रहा है।
पर
आरक्षण की बात कर रहे हैं आप? उनको सुविधाएँ दीजिए ना।
नौकरियाँ ना होती तो आज आज
आरक्षण पर और सामाजिक न्याय पर बहुत बहस हो चुकी है, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में बहस हुई है और उसके बाद सारी पार्टी राजी।
हाँ आज दो दो, दो लाख तीन तीन लाख शिक्षक जो पढ़े हुए हैं जिनको रेगुलर नहीं किया जा रहा नौकरियाँ कैसे नहीं है?
आज मुझे बताइए कौन सी पार्टी खिलाफ है, कौन सी पार्टी खिलाफ है आरक्षण के खिलाफ? और वो आए निकल कर।
हिम्मत ही नहीं किसी पार्टी में कि रिव्यू करने की बात करें, हिम्मत नहीं साहब।
नहीं लेकिन
देखिए, मोहन भागवत जी ने बयान दिया था और उस बयान के बाद भारतीय जनता पार्टी का बयान आ गया है और उन्होंने कहा आरक्षण को कोई खत्म नहीं कर सकता।
बीजेपी को अस्सी फ़ीसदी की राजनीति करनी है। आपको आपको देखिए, बीजेपी की मजबूरी कि उनको अस्सी फ़ीसदी की राजनीति करनी है और आपको उस अस्सी फ़ीसदी में से पच्चीस फ़ीसदी तोड़ लेना है क्योंकि आपको भी सरकार बनानी
देखिए, मजबूरी नहीं है, जो सामाजिक जिस जिस नहीं नहीं जिस तरह से आज
मजबूर
है।
जिस तरह से आज वंचित तबका अपने अधिकारों के लिए लड़ रहा है, हर पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि अधिकारों की लड़ाई है, ये वंचितों के अधिकारों की लड़ाई है।
यहाँ यहाँ देखिए यहाँ यहाँ मजबूरी की बात नहीं है सर मजबूरी की बात नहीं है। बात मजबूरी की नहीं है बात ये है
नहीं तो सारी पॉलिटिकल पार्टी सिर्फ़
राजेश राय जी एक सेकंड सर।
जी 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 जी।
दलितों को ही सपोर्ट करेंगी।
नहीं
गरीब
राजेश राय जी
जी।
ब्राह्मण, गरीब ठाकुर आपके एजेंडे में नहीं है।
बिल्कुल करेंगे, उनके लिए
अमर
क्या एक
अलग प्रावधान बनाए जाएँगे,
अमरनाथ मिश्रा जी
मिनट।
अलग प्रावधान बनाए जाएँगे, उनके
का साथ कोई नहीं देगा।
नहीं नहीं, गरीब ब्राह्मण, गरीब ठाकुर, गरीब वैश्य जो 90 परसेंट शिक्षा लेकर के
लिए पॉलिसीज़ चलेंगी। देखिए शर्मा शर्मा जी, आरक्षण गरीबी
राजेश जी, क्या सहमत है
डिग्री लेके आ रहे हैं, आप
उन्मूलन का कार्यक्रम
आप अमरनाथ
उनके साथ नहीं है?
नहीं।
जी की बात से?
आप इस बात को क्यों नहीं समझते?
राजेश जी, क्या सहमत है आप?
देखिए देखिए
आरक्षण गरीबी उन्मूलन का प्रोग्राम नहीं है, यह अस्मिता से जुड़ा हुआ है।
एक मिनट सर, बाकी लोग भी हैं प्लीज़। क्या सहमत है आप इनकी बात से?
आरक्षण अस्मिता से जुड़ा हुआ है, गरीबी उन्मूलन प्रोग्राम
देखिए मेरा मेरा इसमें इसमें मेरा ये कहना है,
हाँ।
नहीं है।
देखिए इसमें मेरा
उसके लिए अलग का नियम लाए
मतलब ब्राह्मण अगर
क्या
जाए,
नहीं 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 नहीं, एक मिनट एक
गरीब है, ठाकुर गरीब है तो मरे।
ब्राह्मण अगर गरीब है तो
तो उसके लिए प्रयास
उसके
उससे आरक्षण से
करे
क्या वो
नहीं मतलब है,
लिए आप कुछ नहीं करें।
लिखवा के लाए आरक्षण
अरे वो
सरकार प्रयास करे,
करेगा?
मेहनत करके नब्बे परसेंट ला रहा है पढ़
कैसे ऊपर किया जाए ये करिए, उसको उसको
सरकार के पास बहुत सारे
करके,
देखिए
योजनाएँ हैं, प्रयास करे।
ठीक है?
मैं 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 आपको
आप चेतक घोड़े को पीछे कर रहे हैं, लंगड़े
योजनाएँ तो सर दलितों के लिए
नहीं नहीं
घोड़े को आगे
भी आवश्यक हो सकती है
नहीं
ले जा रहे हैं।
ना।
देखिए
अगर आप योजनाओं की बात कर रहे हैं तो दलितों के लिए योजनाएँ लाइए, आरक्षण की क्या ज़रूरत है आपको?
देखिए, जिस जिस समाज को शिक्षा से वंचित रखा गया सदियों तक, आप कैसे फैसला कर सकते हैं?
अब तो नहीं रखा जा रहा ना सर।
आज उनका सेल्फ कॉन्फिडेंस देखिए कहां पर है।
तो ओमकार जी से पूछिए सदियों तक ये कहाँ थे?
आप आप देखिए लक्ष्मी जी यहां पर बैठ के बहुत अच्छी बातें हो सकती हैं, लेकिन आज आप बताइए जिन स्थितियों
अरे ओमकार जी से पूछिए ना कि सदियों तक क्यों रखा गया?
क्या चीज?
में आज एक दलित को बारात नहीं निकालने दिया जा रहा, हाईकोर्ट के इंटरवेंशन के बाद आप क्या बात करते हैं?
अरे गलत कह रहे हैं आप।
एक
आप कौन
अरे हमारे यहाँ
आप क्या बात करते हैं?
सी लाइन को कर रहे हैं सर?
ब्राह्मणों में ठाकुर और कुम्हार और धोबी के बगैर शादी नहीं होती।
आ, अरे अच्छा, मुझे
अरे ऐसे
आप गलत कह रहे हैं कि घोड़ी नहीं निकालने दे रहे
आप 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 क्योंकि आपने व्यवस्था ऐसी बना रखी
आप तो आप तो
आप
है कि आप उसी
ऐसी बात आप
गलत कह रहे हैं।
लायक समझते हैं,
आप लोगों का सिर्फ़
तो आप तो ऐसी बात कर रहे हैं।
आपने व्यवस्था ऐसी बना रखी है कि आप उसी लायक समझते हैं, आप अपने बराबर नहीं आना चाहते।
राजनीतिक एजेंडा है। राजनीतिक एजेंडे के तहत आप लोग बात कर रहे हैं। आप लोग सिर्फ़ राजनीतिक एजेंडे की बात कर रहे हैं।
बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने कहा था कि समाज में दो तरह की सोच है, एक संवैधानिक सोच है जो बराबरी की सोच है और एक समाज की सोच है जो गैर बराबरी की सोच है।
ठीक है सर, टेन सेकेंड है सर मेरे पास। राजेश जी,
जी जी जी
इन दोनों को बांटा जाए किसी तरह से।
राजेश जी, क्या आपको लगता नहीं कि वाकई आपकी सरकार को इस पर पुनर्विचार करना चाहिए, आवश्यकता नहीं लगती, या फिर आपको डर है?
जी जी। देखिए ना इसमें डर की बात है और जहां तक आवश्यकता की बात है तो जिस तरीके से अभी भी जो आज आर्थिक तौर वो ठीक है, वो अपनी जगह पे लोग उतर रहे हैं, ये भी लोग देखिए जब लोगों को ये लगता जब
हाँ। हम्म। ये हज़ारों करोड़ों की संख्या में ये जो लोग सड़कों पर उतर रहे हैं, फिर इनको भी दीजिए फिर।
नहीं राजेश जी, क्या ब्राह्मण ठाकुरों का वोट किसी राजनीतिक दल को नहीं चाहिए?
लोगों को मेरी मैं अपनी बात तो कह लूं, मैं आपको बात कह लूं अपनी, मैं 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 अपनी बात कह लूं, है
वो पढ़े लिखे, वो भारत के नागरिक नहीं है। आप
जी जी कहिए।
ना, मैं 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 भी नहीं
बिल्कुल कहिए, मगर हमारा एक प्रश्न है कि उनके
सर टेन सेकेंड है
नहीं हमारा ये कहना नहीं
लिए नहीं।
सर, जवाब ले लूं सर, समय समय समाप्त हो रहा है।
नहीं मेरा मेरा ये कहना है कि जब जब शासन में प्रशासन में ईमानदारी होगी, ईमानदारी से भर्तियां होंगी, ईमानदारी से नौकरियां दी जाएंगी, बेईमानी नहीं होगी, किसी पक्ष को जो है उसका
राजेश जी जवाब दीजिए जल्दी से। हम्म हम्म। क्या नहीं लगता दलितों को योजनाओं से भी लाभ पहुंचाया जा सकता है आरक्षण को खत्म करके?
बिल्कुल पहुंचाया जा रहा है। और क्या क्या जो और लोग हैं जिनको कि आरक्षण नहीं मिल रहा है, क्या उनको शिक्षा और इनसे बढ़ा के आगे नहीं किया जाता? आज हम लोग भी नौकरी करके यहाँ पर पहुंचे हैं, हम तो किसी आरक्षण से नहीं पहुंचे, अपनी योग्यता के आधार पर आए हैं।
कहिए सरकार से सर पुनर्विचार करें। बहुत शुक्रिया आप सभी का मेरे साथ जुड़ने के लिए, तमाम बातचीत के लिए। हमने आज अखाड़ा में ये जानने की कोशिश करी कि क्या वाकई आज भी आरक्षण की जरूरत है, क्योंकि बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर ने यह साफ कहा था कि राजनीतिक तौर पर सिर्फ 10 साल के लिए आरक्षण होना चाहिए और वो भी बैसाखी ना बने, सिर्फ सहारे के लिए। लेकिन आज हम देख रहे हैं समाज में कि वाकई आरक्षण बैसाखी बन चुका है, जरूरत है इस पर पुनर्विचार की। अखाड़ा में आज के लिए इतना ही, नमस्कार।